हेलो एवरीवन, मैं Neel kamal स्वागत करती हूँ आप सबों का अपने एजुकेशनल चैनल में। बच्चों, हम पढ़ रहे थे क्लास सिक्स का हिस्ट्री, ठीक है। का नाम था Kingdoms, Kings and An Early Republic, ठीक है। इसमें हमने पहले के जो सब टॉपिक्स थे वो डिस्कस कर लिए थे और जो रिमेनिंग सब टॉपिक्स था उसको लेकर मैं आज हाजिर हुई हूँ आप लोगों के सामने। और जो हमारा नेक्स्ट सब टॉपिक है इस चैप्टर का वो है एक्चुअली एक क्लोजर लुक है। आपको ध्यान होगा कि हमने Janapadas के बारे में डिस्कस किया, हमने Mahajanapadas के बारे में डिस्कस किया। पहले तो मैं ये आपको बता दूं कि जो Mahajanapadas थे उनकी संख्या सोलह थी, ठीक है। तो महाजनपदा का एक छोटा सा हम लोग फ्लो चार्ट बना लेते हैं। इस महाजनपदा में फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या थी हम ये डिस्कस करेंगे। तो ये महाजनपदा जो था, महाजनपद जो थे इनकी कुल संख्या सोलह थी। तो अंडर ब्रैकेट आप सिक्सटीन लिख लीजिए, इनकी टोटल संख्या जो थी वो सिक्सटीन थी। इसके बाद इसमें हम मेनली देखेंगे कि फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैसा था। तो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के लिए यहाँ पे हम लिख लेते हैं फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। क्योंकि कुछ, क्योंकि इनमें से कुछ जो थे वो मोनार्की थे और कुछ जो थे वो गण या संघ कहलाते थे। तो हम यहाँ लिख लेते हैं मोनार्की, ये फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थे कुछ में सिक्सटीन, जैसे टोटल सिक्सटीन है ना, इनमें से कुछ में राजवंश थे और कुछ में जो थे वो गण संघ थे। तो मोनार्की हो गया, दूसरा हो गया गणा और संघा, कुछ भी आप लिख सकते हैं। मोनार्की में हम एग्जाम्पल ले लेते हैं Magadha का, बहुत फेमस डायनेस्टी था। और गण और संघ में हम एग्जाम्पल ले लेते हैं Vajji संघ का, Vajji. आपको ध्यान होगा कि गौतम बुद्ध और महावीर दोनों ही Vajji संघ से ही रिलेटेड थे। तो Magadha में जो था इसमें क्या होता था कि जनरली एक राजा होता था, ठीक है, वन रूलर होते थे इसमें, वन रूलर होते थे और इन्हें क्या कहा जाता था, इन्हें राजा कहा जाता था। जबकि Vajji जो थी ये गण संघ था, यानी लोगों का समूह था जो शासन करता था। तो इसमें क्या होता था कि कोई एक रूलर नहीं होता था बल्कि कई रूलर होते थे और हर रूलर जो है उसे राजा कहा जाता था, ठीक है। तो यहाँ मेनी रूलर्स लिख लेते हैं और ईच रूलर और हर रूलर को राजा कहा जाता था। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि महाजनपदा जिसकी टोटल संख्या 16 थी, उसमें ऐसा नहीं था कि सभी राजतंत्र थे, कुछ में राजवंश चलते थे और कुछ में और कुछ में गण संघ चलते थे। तो हम तो हमने देखा कि मोनार्की में हमने एक एग्जाम्पल लिया है Magadha का, क्योंकि ये बहुत ही फेमस था। ये एक सबसे इम्पॉर्टेंट महाजन पद बन के उभरा था और साथ ही साथ इसने इसने आसपास के अन्य जगहों को भी अपने साम्राज्य में मिलाया था। ठीक है, तो हम देखते हैं कि किस वजह से Magadha एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट महाजन पद बन के उभरा था। तो हम चलिए एक फिर से फ्लो चार्ट बना लेते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि Magadha जो था वो एक बहुत ही स्ट्रांग महाजन पद बन के उभरा था। तो क्या वजह थी कि Magadha इतना स्ट्रांग बन के उभरा था? तो आप देखेंगे जनरली कि कोई भी जगह जो नेचुरल रिसोर्सेज से भरपूर होती है उसकी प्रगति बहुत जल्दी बहुत फास्ट होती है। ठीक ऐसा ही Magadha के साथ हुआ। तो चलिए हम देखते हैं कैसे ये हुआ, क्योंकि हम देखेंगे कि ये जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट महाजन पद है और वो Magadha है। और यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए लिख रखा है नेचुरल रिसोर्सेज, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज यहाँ पे काफ़ी मात्रा में अवेलेबल था। नेचुरल रिसोर्सेज में क्या-क्या आ जाता है, जैसे कि रिवर देखिए, ये नेचुरल रिसोर्स है, फॉरेस्ट हो गया और इसके अलावा मिनरल्स हो गया। तो ये सारी चीज़ें वहाँ काफ़ी मात्रा में थी। ठीक है, रिवर में यदि हम देखें तो Ganga और सोन नदी थी, Ganga मेन नदी थी और सोन उसकी ट्रिब्यूटरी थी। तो इससे क्या होता था, Ganga, Ganga नदी थी, सोन नदी थी, तो जो transport होता था वो बहुत ही आसान हो गया था वहाँ पे। और आप देखें कि water supplies जो होता था उसके लिए भी बहुत सहूलियत होती थी, क्योंकि दो बड़ी नदियाँ उस एरिया में थी। और तीसरे कि आसपास का जो लैंड था, जैसा कि होता है नदी के आसपास की जो ज़मीन होती है वो बहुत ही fertile होती थी, तो उसमें, उसमें क्रॉप्स भी बहुत अच्छे से होते थे, प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता था। तो इस तरीके से Magadha जो था वो काफ़ी रिच था, क्योंकि उसे पानी काफ़ी मात्रा में अवेलेबल था। ठीक है, इसके बाद हम चलते हैं फॉरेस्ट की तरफ। फॉरेस्ट भी एक नेचुरल रिसोर्स है जो कि Magadha में भरपूर मात्रा में विद्यमान था। जैसे कि फॉरेस्ट से हमें क्या फ़ायदा होता है, उस समय यदि हम देखें तो उस समय, उस समय की सेना में Elephants का एक बहुत ही अहम रोल हुआ करता था। और Magadha में फॉरेस्ट जो थे वहाँ पे आसानी से हाथी मिल जाते थे, जिनको कि सेना के लिए ट्रेंड किया जा सकता था। इसके अलावा फॉरेस्ट से हमें वुड मिलता है, यानी कि लकड़ियाँ मिलती हैं। और, और उस समय ये चलन था कि लकड़ी के महल बनाए जाते थे। तो आप देखेंगे कि वुड से और भी कई चीज़ होते थे, जैसे कि एक तो हाउसेस बनाए गए, कार्ट्स बनाए गए, इसके अलावा जो रथ होते थे, चैरियट्स होते थे, वो भी बनाए जाते थे, जिसके लिए लकड़ी आसानी से अवेलेबल था फॉरेस्ट में। तो इस नज़रिए से भी Magadha जो था वो काफ़ी रिच था नेचुरल रिसोर्स में।
तीसरा चीज़ है मिनरल्स। मिनरल्स में वहाँ पे आयरन और ओर काफ़ी मात्रा में अवेलेबल था, जिससे क्या होता था कि आयरन और ओर जब अवेलेबल था तो एक तो उन्हें क्या मिल गया आसानी से स्ट्रॉन्ग टूल्स, जो हथियार बनाते थे, जिनका युद्ध बैटल में करते थे, लड़ाइयों में करते थे, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनने लग गए क्योंकि वो लोहे के होते थे। और दूसरे वेपन्स, वेपन्स भी बनने लग गए बहुत आसानी से क्योंकि अवेलेबल था, बहुत अच्छे प्रचुर मात्रा में अवेलेबल था। तो इन सब संसाधनों की वजह से, इन सब प्राकृतिक संसाधनों की वजह से, नेचुरल रिसोर्स की वजह से Magadha जो था वो बहुत इम्पॉर्टेंट महाजन पद बन के उभरा। अब यहाँ पे देखिए क्या था, यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट राजा कौन थे? तो Magadha डायनेस्टी के जो इम्पॉर्टेंट रूलर्स थे उनमें सबसे पहला नाम आता है Bimbisara का, ठीक है। और Bimbisara के बाद उसका जो बेटा था उसका नाम था Ajatasattu. और इसके बाद Mahapadma Nanda भी एक महत्वपूर्ण शासक था। Mahapadma Nanda ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्ट पार्ट में भी अपने एरिया को एक्सटेंड किया था। इसके अलावा आप देखेंगे कि Magadha जो था उसकी शुरुआती राजधानी जो थी, जैसा कि आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि जो महाजन पद थे उसमें कैपिटल सिटी अनिवार्य रूप से होती थी। तो Magadha जो था उसकी प्रारंभिक राजधानी जो थी वो Rajagriha थी, जिसको आजकल Rajgir कहते हैं, और बाद में चल के Pataliputra बनी, जिसका आधुनिक नाम Patna है। तो आगे चलते हैं और हम देखते हैं कि तकरीबन 2300 साल पहले यानी 2300 इयर्स अगो क्या हुआ था कि यूरोप में मैसिडोनिया नाम का एक जगह था, वहाँ का राजा था जिसका नाम था Alexander, जिसे कई बार हम Alexander the great भी कह देते हैं और हिंदी में जिसे सिकंदर कहते हैं, है ना। तो Alexander the great जो था वो वो एक्चुअली वर्ल्ड कॉन्करर बनना चाहता था और, और इसी क्रम में हालांकि वो वर्ल्ड कॉन्करर बन नहीं सका, लेकिन उसने पार्ट्स ऑफ इजिप्ट और वेस्ट एशिया के कुछ हिस्सों पे कब्जा कर लिया और इसके बाद वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ बढ़ा। लेकिन बढ़ते बढ़ते जब वो व्यास नदी के किनारे आया तो उसके सैनिकों ने और भी पूर्व दिशा में बढ़ने से मनाही कर दी, क्योंकि वो ये सुनकर ही डर गए थे। उन्होंने सुना था कि यहाँ के राजाओं के पास बहुत बड़े पैदल सैनिक है, के अलावा हाथी हैं, रथ हैं, घोड़े हैं, ये सब सुन के ही वो बहुत डर गए थे और वो वहाँ से वापस चला गया। और आपने सुना भी होगा पोरस के साथ वहाँ उसकी एक लड़ाई हुई थी। आपने एक फेमस सॉन्ग भी सुना होगा, सिकंदर ने पोरस से की थी लड़ाई, जो की थी लड़ाई तो मैं क्या करूं, है ना। तो आपको ये करना होगा, आपको बिल्कुल भी आप बच नहीं सकते कि मैं क्या करूं। एज ए स्टूडेंट आपको ये जानना होगा कि ये लड़ाई सिकंदर और पोरस के बीच हुई थी।
आपको एक स्टूडेंट के नाते ये जानना जरूरी होगा कि ब्यास नदी के किनारे उसके सेना ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया और सिकंदर जो था यानी कि Alexander जो था वो एक विश्व विजेता बनना चाहता था और वो मैसिडोनिया का शासक था और यहाँ पे पोरस के साथ यहाँ पे उसकी लड़ाई हुई थी। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सब टॉपिक की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट सब टॉपिक है वो है A closer look Vajji. Vajji एक गण संघ था। ठीक है, Vajji का कैपिटल था वैशाली और यहाँ पे जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी वो गना और संघा थी, जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पे मेनी रूलर्स होते थे, कई बार थाउजेंड रूलर्स होते थे जो एक साथ वो रूल करते थे और इनमें से हर एक को राजा कहा जाता था। बहुत सारे रूलर्स होते थे और हर एक को अलग-अलग राजा कहा जाता था। इसके अलावा ये सारे राजास जो थे वो एक साथ जितने भी रिचुअल्स होते थे उसको भी परफॉर्म करते थे। इसके अलावा ये मिलते थे आपस में, असेंबलीज करते थे, असेंबली में मिलते थे। और इसके अलावा कुछ भी यदि होना है, मान लीजिए देश पे किसी ने आक्रमण कर दिया तो उसके लिए क्या होना चाहिए, किस तरह से व्यवस्था होनी चाहिए, किस तरह से प्लानिंग बनानी है, ये सब कुछ वो आपस में आपसी बात से यानी डिबेट करके और डिस्कशन के थ्रू सब कुछ डिसाइड करते थे। यानी कि डिबेट और डिस्कशन के थ्रू वो सब कुछ डिसाइड करते थे कि क्या होना चाहिए यदि किसी राज्य ने उनके राज्य पे आक्रमण कर दिया है। पर एक चीज़ थी कि यहाँ पे इन असेंबलीज में जो विमेन थी, दासा थे और कर्माकर, कर्माकर जो थे वो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स को कहते थे, वो जो थे वो इस असेंबलीज में शामिल नहीं हो सकते थे। और इसके बाद कई ऐसे एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलते हैं जिसमें कि जो पावरफुल किंगडम थी वो इन गण या संघ को अपने कब्जे में करना चाहती थी, जीतना चाहती थी और अपने एरिया का विस्तार करना चाहती थी, यानी साम्राज्य का विस्तार करना चाहती थी। तो इस तरह से गणों को या संघों को पावरफुल किंगडम ने अपने आधिपत्य में लेने की कोशिश की। हालांकि जो लास्ट गण संघ देखने को मिलता है वो हमें गुप्ता पीरियड तक देखने को मिलता है और गुप्ता पीरियड के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन आप इसमें देखेंगे कि A closer look में आपको दो जगहों के बारे में बताया गया, एक Magadha के बारे में जहां राजतंत्र था और एक Vajji संघ के बारे में जहां पे गणतंत्र था। तो An Early Republic चैप्टर का नाम आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा कि क्यों इसे An Early Republic कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे कि आज की डेमोक्रेसी में हम जिन जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं वो चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे पीपल यानी कि जो कॉमन लोग हैं, जो सिटीजन्स हैं, वो रूलर होते हैं डेमोक्रेसी में। यहाँ भी आपको दिख जाता है कि बहुत सारे लोग जो थे वो रूलर होते थे। वहाँ पे भी आप देखते हैं कि मेनी रूलर्स होते थे। ठीक है, इसके बाद आप देखें कि असेंबलीज होती थी जो कि डेमोक्रेसी का एक अहम हिस्सा है। जो मीटिंग्स होती है, डिस्कशंस होते हैं, डिबेट्स होते हैं, इसके बिना तो डेमोक्रेसी की कल्पना भी नहीं की जा सकती।
और इन सभी चीज़ों की एक झलक हमें यहाँ पे देखने को मिलती है Vajji संघ में, या फिर और भी कई गण संघ थे उसमें देखने को मिलती है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे इस टॉपिक का नाम है Kingdoms, Kings and and An Early Republic, ये पूरी तरह से सार्थक है। आपके बुक में जो एक बॉक्स बना हुआ है उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग वाकया दिया हुआ है, वो मैं आपको बताती हूँ। उसमें क्या हुआ था, एक्चुअली Vajji संघ के बारे में एक बुद्धिस्ट बुक है, उसमें काफ़ी चर्चा की हुई है, दिग्घ निकाय नाम है उसका। मैंने इसमें कहा गया है कि Ajatasattu जो था, जो कि Magadha का राजा था, वो Vajji संघ को कैप्चर करना चाहता था। तो इस बारे में जब उसने अपने एक मंत्री वस्साकर को भेजा, भगवान बुद्ध के पास भेजा कि आप जाइए और भगवान बुद्ध से मिल के आइए कि उनकी उनकी क्या सलाह है इस बारे में, क्योंकि मैं Vajji संघ को कैप्चर करना चाहता हूँ और अपने Magadha साम्राज्य में मिलाना चाहता हूँ। तो भगवान बुद्ध क्या कहते तो बुद्ध क्या कहते हैं, वस्साकर ने जब ये बात बताई कि Ajatasattu की ऐसी इच्छा है, तो महात्मा बुद्ध पूछते हैं, उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे। उन्होंने पूछा कि अच्छा ये बताइए कि क्या कि क्या Vajji संघ के जो लोग हैं वो फ्रिक्वेंटली मिलते हैं? तो वस्साकर ने कहा कि हाँ, वो लोग अक्सर मिलते रहते हैं। तो फिर भगवान बुद्ध ने कहा कि तो फिर Vajji को हराना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो इसी तरह से प्रॉस्पेरस रहेगा, क्योंकि वहाँ के लोग आपस में असेंबलीज में हमेशा मिलते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि Vajji में क्या था कि यहाँ पे ये लोग क्या करते थे, फुल और फ्रिक्वेंट पब्लिक असेंबलीज करते थे, यानी कि समय समय पे मिलते रहते थे आपस में। इसके बाद they met and acted together, ये कोई भी काम अकेले नहीं करते थे, ये कोई भी काम सलाह मशवरा से, यानी कि डिबेट करके, डिस्कशंस करके किसी किसी निर्णय पे, किसी नतीजे पे पहुंचते थे और तब उसके अकॉर्डिंग एक्ट करते थे। और तीसरा कि इन्होंने कई रूल्स इस्टेब्लिश किए थे और उन रूल्स को ये फॉलो भी करते थे। इसके अलावा जो एल्डर्स थे, जो बुजुर्ग होते थे, उनकी इज्जत की जाती थी असेंबलीज में। वहाँ के लोग जो थे वो एल्डर्स की काफ़ी इज्जत करते थे। एक और बात थी कि जो वहाँ की विमेन थी, यानी कि Vajji संघ की जो विमेन थी, उनको फोर्स के साथ कैप्चर नहीं किया जा सकता था। इसके अलावा चैत्याज हुआ करता था, जिससे कि शहर और गांव दोनों ही जगह पे उसकी मेंटेनेंस अच्छे से की जाती थी। साथ ही वहाँ के जो संत होते थे, जो अलग-अलग विचारधारा रखते थे, उनका बहुत ज़्यादा सम्मान होता था और उनको किसी बंदिश में नहीं बांधा जाता था, बल्कि वे फ्री थे कहीं भी जाने के लिए और आने के लिए। तो ये सब पॉजिटिव चीज़ें थी जिसने Vajji संघ को बहुत ही स्ट्रांग बना के रखा हुआ था। तो इस तरह से हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है, लेकिन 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 एल्सवेयर का सेक्शन अभी बाकी है। एल्सवेयर, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपके बुक का, क्योंकि ये आपको आगे की पढ़ाई से जोड़ता है। आगे की पढ़ाई से मीन्स अभी आप सिक्स सेवन एट में हो, यहाँ पे आप जो एल्सवेयर पढ़ते हो एक्चुअली वही कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री है। यानी यहाँ पे हमारे देश में क्या कुछ हो रहा है, ठीक तकरीबन उसी समय में विश्व के किसी अन्य भाग में क्या होता है उसकी एक झलक आपको इस एल्सवेयर में देखने को मिलती है। तो इसे कभी भी मत छोड़ना बच्चों, और इसे बहुत ध्यान से पढ़ना। इसमें से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम्स में आ जाते हैं। तो चलिए हम देखते हैं एल्सवेयर में आपसे कहा यह जा रहा है कि आपको हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते ज्योग्राफी पढ़नी है। ये कैसे होगा? ज्योग्राफी कैसे पढ़ोगे हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते? एटलस निकालोगे, क्योंकि यहाँ पे दो जगह है, ग्रीस और एथेंस। ठीक है, ग्रीस और एथेंस को आपको उस एटलस में ढूंढना है, और ढूंढ के क्या करना है, आपको फाइंड आउट करना है कि वहाँ पे जिस तरह से डेमोक्रेसी आज हमारी कंट्री में है, या जैसा हमने अपने An Early Republic वाले चैप्टर में देखा, अभी डिस्कस किया, ठीक उसी तरह का तकरीबन 2500 साल पहले वहाँ भी इस तरह की डेमोक्रेसी थी जो तकरीबन 200 सालों तक चली। ठीक है, इसमें हम देखें कि जो वहाँ के लोग थे जो 30 साल के थे, फ्री मैन, आप देखोगे यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया फ्री मैन, यानी स्वतंत्र व्यक्ति जो थे, और 30 साल उम्र थी जिनकी, वो पूर्ण सिटीज़न माने जाते थे, पूर्ण नागरिक माने जाते थे। इसके बाद वहाँ पे भी जैसे हमारे यहाँ असेंबली थी, ठीक वहाँ पे भी असेंबली थी, और ये असेंबली मीटिंग्स जो थी वो एक साल में तकरीबन 40 बार होती थी। जितने भी सिटीजन्स थे, ये सारे सिटीजन्स जो थे ये मीटिंग को अटेंड कर सकते थे, सब के सब सिटीजन्स मीटिंग को अटेंड कर सकते थे। इसके अलावा जो अपॉइंटमेंट्स होते थे, यानी जो इंपॉर्टेंट पोस्ट होते थे, उसका चुनाव लॉटरी के थ्रू होता था। लॉटरी कैसे होता था? जो सिलेक्ट होना चाहते थे या जो इलेक्ट होना चाहते थे वो अपना नाम लिख के दे देते थे, और फिर उन्हें लॉटरी के थ्रू कोई एक आदमी चुनता था और जिसका नाम निकलता था उसको वो पोस्ट दिया जाता था। कुछ कुछ इसकी झलक मैंने आपको चोला डायनेस्टी पढ़ाते समय बताई थी कि वहाँ भी एक अर्दन पॉट्स में लोगों के नाम रख रख दिए जाते थे जो सिलेक्ट होना चाहते थे, और फिर किसी बच्चे को बुला के उसमें से चिट निकलवाई जाती थी और उन लोगों को इलेक्ट किया जाता था जो भी पोस्ट निर्धारित की जाती थी उस पर। तो ठीक उसी तरह का यहाँ भी आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा आप एक चीज़ देखेंगे कि जितने भी सिटीजन्स थे उनको आर्मी में और नेवी में सर्विस देना अनिवार्य था। और जैसा कि हमने अपने यहाँ देखा कि विमेंस जो थी उनको दरकिनार रखा गया था इन चीज़ों से, ठीक उसी तरह एथेंस और ग्रीस में भी यही चीज़ आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि वहाँ जो विमेन थी, जो फॉरेनर्स थे जो बाहर से आते थे किसी भी तरह का ट्रेड करने के लिए, और मर्चेंट्स थे वगैरह, और जो स्लेव्स थे जो कि माइंस वगैरह में काम करते थे, इन सब सभी को पूर्ण सिटीज़न का दर्जा नहीं था, पूर्ण नागरिक नहीं माना जाता था, बल्कि इन्हें नागरिक माना ही नहीं जाता था। तो ये एक चीज़ ज़रूर है जो कि खलती है लेकिन समय के साथ आज की डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं है। आज जो डेमोक्रेसी हमारे यहाँ है या जो वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में ही जो फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, उसमें किसी को एक्सक्लूड नहीं किया गया है, विमेन को भी शामिल किया गया है, किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया है, सब, सबको इक्वल रखा गया है। और इस तरह से आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। मिलते हैं हम फिर अपने, अपने एजुकेशनल वीडियो में। थैंक यू सो मच बच्चों। और हाँ, ध्यान रखना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना।